नमस्कार मित्रों, मैं पंकज टुडे आप सबका स्वागत करता हूँ विश्व इतिहास के इस एपिसोड में। आज हमारा ये लेक्चर सिक्स होगा। इसके पहले हमने लेक्चर पाँच तक ख़त्म कर लिया है। लेक्चर टू में हमने यूरोप देखा था, लेक्चर थर्ड में अरब, और लेक्चर फोर में हमने देखा था आधुनिक युग शुरुआत किस तरीके से हो रही थी। और लेक्चर फोर में ही अगर हम थोड़ा डिटेल में देखें तो सामंतवाद का पतन, चर्च का पतन, वाणिज्य व्यापार किस तरीके से बढ़ा, नगर विकास किस तरीके से हो रहा, मुद्रा का प्रचलन, ये वगैरह देख लिया था जैसा कि आप वीडियो में देख रहे होंगे। और लेक्चर फिफ्थ में हमने देखा था पुनर्जागरण जो हो रहा था उसका कारण क्या था और प्रभाव क्या था। लेक्चर फिफ्थ में अच्छे से देखा था। लेक्चर फिफ्थ में हमने करीब पांच बातें देखी थी जिसमें हमने बोला था कि जब आप सुबह उठते हैं तो मंदिर में जाते हैं तो किस तरीके से मंदिर बनाते हैं तो कला और स्थापत्य आता है। फिर वहाँ एक बुक रखी रहती है जिसको आप पढ़ते हैं जो साहित्य से संबंधित होती है। फिर उस बुक को आगे पेंटिंग करवाने आते थे, पेंटिंग प्रेस किस तरीके से विकसित हो रहा था। और फिर हमने देखा था कि जब पेंटिंग प्रेस में कोई समस्या आ जाती थी तो किस लिए विज्ञान को यूज़ करें, कैसे आप उसको ठीक कर, मतलब आधुनिक विज्ञान देखा था। फिर हमने बोला शाम तक मंदिर को साफ कर देते, कैसे धर्म सुधार को हमने देखा था। धर्म सुधार में कैथोलिक की बुराई, चर्च के विद्रोह, ये सब मार्टिन लूथर किंग वगैरह का हमने अच्छे से देख लिया था। आज लेक्चर से सिक्स हम लोग शुरू करेंगे। और सिक्स शुरू करने से पहले मैं आपको थोड़ा सा एक बात बता दूं। आप लोगों को लग रहा होगा कि चूँकि ये सिलेबस में है नहीं, फिर भी हम इसको क्यों इतना डिटेल्स में पढ़ रहे हैं। तो एक चीज़ मैं क्लियर करना चाहूँगा कि एक्चुअल में आप जो भी देखेंगे आने वाले टाइम में, जो भी आप समझने की कोशिश करेंगे कि किस तरीके से निरंकुशतावाद कैसे आया, राष्ट्र राज्यों का उदय कैसे हुआ, इंग्लैंड में क्यों क्रांति हुई, फ्रांस में क्यों क्रांति हुई, अमेरिका में क्यों क्रांति हुई, जर्मनी जर्मनी और इटली का एकीकरण में आखिर क्या बाधाएं थी, world war world one world world war one और वर्ल्ड वार टू क्यों हुआ, उपनिवेश की क्या के पीछे क्या दर्शन था, अगर इन सब चीज़ों को समझना तो लेक्चर सिक्स आपके लिए एक कुंजी है, एक की पॉइंट है। यहाँ से ये वो सारे रीज़न यहीं पर हैं, यहीं पर की पड़ी हुई है जिससे वो रीज़न खुलेंगे। तो अगर आप इस लेक्चर को बड़े अच्छे से समझेंगे, सोचेंगे और विचार करेंगे और विजुलाइज करेंगे और पुराने लेक्चर से लिंक करके अगर आप समझेंगे तो आने वाली घटनाओं, आने वाले जो हलचलें हैं उनको आप पहले भाप जाएंगे कि क्या होने वाला है और उस हिसाब से आप अपने दिमाग में समझ जाएंगे। तो मतलब रीज़न जानेंगे, इफेक्ट अपने आप आपको मिलता चलेगा। तो ये डिटेल्स में इसको थोड़ा सा हम चर्चा करेंगे, इवन सिलेबस में नहीं है फिर भी बहुत महत्वपूर्ण लेक्चर है मित्रों।
तो भाग किस तरीके से हम देखें लेक्चर सिक्स में करीब छः सात आठ नौ बातें हैं, थोड़ा विस्तार में देखेंगे और देखें किस तरीके से भौगोलिक खोजें हो रही थी, भौगोलिक खोज से यात्राएँ शुरू हुई और ये सब पुनर्जागरण का कारण और प्रभाव है। ये चीज़ मैं क्लियर करना चाहता हूँ पहले से, आप नहीं तो सोचे क्या पढ़ा रहे हैं। तो भौगोलिक खोजें किस तरीके से उसका आ, किस तरीके से व्यापार बढ़ा, किस तरीके से यात्राएँ हुई और जब व्यापार बढ़ा तो व्यापार के और लालच में कैसे उपनिवेशीकरण होना शुरू हुआ और इसको और मजबूत किस तरीके से राष्ट्र राज्यों के उदय ने बनाया और आरंभिक राष्ट्रवाद क्या था और किस तरीके से राष्ट्र राज्यों के बीच आपसी ईर्ष्या बढ़ी और फिर किस तरीके से उनकी क्या राष्ट्र राज्य कितने सफल हुए और फिर किस तरीके से निरंकुशता के विरुद्ध संघर्ष शुरू हुआ और यहीं से शुरू होता है पहली क्रांति इंग्लैंड की क्रांति, जो हम अगले लेक्चर में देखेंगे। तो let us start, चलते हैं लेक्चर सिक्स पे एक्चुअल में। तो हम लेक्चर सिक्स पे आ गए, आपकी स्क्रीन पे होगा लेक्चर सिक्स, थोड़ा बड़ा है लेक्चर सिक्स, देखें ध्यान से। तो लेक्चर सिक्स आप नीचे जैसा कि देख रहे हैं लेफ्ट हैंड साइड में भौगोलिक खोजें हो रही, यात्राएँ हो रही हैं, व्यापार, उपनिवेश जो हमने पहले डिस्कस कर चुके हैं। तो हम एक एक को लेते हैं। सबसे पहले भौगोलिक खोज। देखिए, जब चौदह सौ तिरपन में तुर्कों द्वारा एशिया माइनर पर अधिकार कर लिया गया तो व्यापार मार्ग अवरुद्ध हो गया यूरोप का। तो अब ये हुआ, जो यूरोपीय थे उनको लगा कि मसाले और व्यापार के लिए उनको अलग मार्ग खोजने की आवश्यकता है। तो और हुआ क्या था, इससे पहले अगर हम बात करें तो तेरहवीं शताब्दी मार्को पोलो वेनिस और चीन जाप मार्को पोलो जो कि वेनिस का था, उसने चीन और जापान की यात्राएं की था किया था और वो सब विवरण जाके यूरोप में देता था, वो लोग चाव से उसको पढ़ते थे। तो अब चूंकि विवरण दे चुका, लोगों को जानकारी, हाँ भैया वहाँ कोई देश है और वहाँ से व्यापार कर सकते, और तुर्कों का अटैक हो चुका एशिया माइनर में। अब यूरोप के लोगों को लगा कि कोई ना कोई ऐसा मार्ग खोजा जाए ताकि हम जो है पूरब की तरफ पहुँचें। और देखा जाए तो बहुत पहले अगर पंद्रहवीं सदी अंतिम चरण के बारे में जो है यूएस, ऑस्ट्रेलिया, अफ्रीका के बारे में जानकारी नहीं थी, लेकिन चौदह सौ अट्ठानवे में आपको पता है, चौदह सौ बानवे में आपको पता है, चौदह सौ अट्ठानवे वास्को डी गामा भारत आया, चौदह सौ बानवे में कोलंबस गया अमेरिका की खोज की। तो ये खोज क्यों किया, इसके पीछे क्या कारण था, तो वो सब हम थोड़ा सा देखने की कोशिश करेंगे यहाँ पे। तो हुआ क्या, अब देखते हैं कि सॉरी हाँ, तो आ, अब शुरुआती में लोगों के अंदर एक धारणा ये थी कि जब भौगोलिक खोज नहीं हो रही हुई थी उसके पहले लोग ऐसा सोचते हैं कि समुद्र हर तरफ है, अगर लोग दूर तक जाएंगे तो समुद्र खत्म हो जाएगा, धरती से गिर जाएंगे। लेकिन जो महान खोजों को जो यात्रा शुरू हुई चौदह सौ बानवे से पंद्रह सौ बीस तक हुई, जब और इसमें बड़ा महत्वपूर्ण रोल अदा किया पुर्तगाल का जो शासक था हेनरी, वो नाविक के नाम से प्रसिद्ध था, लोग उसको नाविक कहते थे। और उसने मानचित्रों को बनाकर नाविकों को दिया। और आपको पहले से पता है कि अरबों के संपर्क से आने से यूरोपीय कुतुबनुमा मतलब जो कंपास था इसकी जानकारी हो गई थी। अब क्या होता था, नाविक पहले ना, और पहले कुछ ऐसे नाविक थे जो केप ऑफ गुड होप तक आ चुके थे, मतलब अफ्रीका के नीचे दक्षिण अफ्रीका की जगह जो केप ऑफ गुड होप है वहाँ तक पहुँच चुके थे वो, और अब इससे आगे उनको जर्नी करनी। तो ये काम लिया वास्को डी गामा, भाई गामा पहलवान था, उसने जो है उसी रास्ते से आगे बढ़ते चौदह सौ अट्ठानवे कालीकट के तट पे पहुँचा और यहाँ से मसाला ले जाकर बहुत अधिक दाम पे यूरोप में बेचा। तो दूसरी तरफ अब तो ये पुर्तगाल का था, स्पेन भी सोचा कि भाई हमें भी कोई भेजना चाहिए किसी को, तो कोलंबस को, कोलंबस को भेजा, आगे इंडिया की खोज में निकला आ, कोलंबस, और उसने जो है सोचा कि जो पृथ्वी गोल है तो अंटार अटलांटिक महासागर को क्रॉस करके वो इंडिया पहुँच जाए, गोल ही है तो उसने गोल करके जिस जगह पे पहुँचा और अमेरिका पहुँच गया और वहाँ के लोग उसने इंडियन कहा। और कुछ साल बाद उसी जगह पे जो है अमेरिको वेस्पुसी नामक एक जो इटली का नाविक था वो पहुँचा और उसी के नाम पे उस क्षेत्र का नाम अमेरिका रखा गया। तो पुर्तगाल और पुर्तगाल के एक और नाविक था जो मैगलन, मैगलन था, आप लोगों ने पढ़ा होगा ज्योग्राफी में जब आप दक्षिण अमेरिका पढ़ते हो, मैगलन जल संधि के बारे में आप जानते होंगे। तो वो दक्षिण अफ्रीका की नोट, दक्षिण अमेरिका पहुँचा और दक्षिण अमेरिका की नोक तक पहुँच गया, जहाँ आप जल मैगलन जल डमरू मध्य कहा जाता है जिसको। और अब इसी को, इस डब, जल, जल डमरू मध्य को मतलब दक्षिण अमेरिका पहुँचने, इसको क्रॉस करके वो पहुँचा प्रशांत महासागर में, जिसको दक्षिणी प्रशांत, तो चूंकि वो उसको इतना बड़ा सागर था बिल्कुल शांत लगा, इसलिए उसको शांत सागर कहा गया। वही आगे चल के प्रशांत है वही आज उसके नाम। और वो फिर वहाँ पे, वहाँ से होते हुए इसको क्रॉस करते हुए फिलीपींस जो द्वीप है आज फिलीपींस जो कंट्री, वहाँ पर पहुँचा। और वहाँ पहुँचा तो क्या हुआ, वहाँ पर उसने कई सारे मतलब जो चला था तो कई सारे नाविक को साथ लेके चला था। और फिर वहाँ क्या होता है देखते हैं आगे। अब उसी फिलीपींस द्वीप पर जहाँ मैगलन वहीं पर अंतिम सांस लिया। और जब उसके जब चला था पुर्तगाल से तो तीन साल पहले चला था, 200 लोग लेके चला था, 18 ही बचे, मतलब कितने लोग मर गए वहीं पर रास्ते में। और खुद जो है फिलीपींस द्वीप पे मर गया वो। यात्रा लेकिन सफल रही क्योंकि जहाज़ों ने पूरे पृथ्वी का चक्कर लगा लिया था, इससे सिद्ध हो गया अब पृथ्वी गोल है। और जो समुद्री यात्राओं पे यही दो तीन बहुत सारे नाविक गए, जिसमें Vasco da Gama, Columbus, Magellan प्रमुख हैं। और ये लोग संसार का पथ प्रदर्शक काम किए क्योंकि इन्होंने जीवन की अपनी बाजी लगाया, हालाँकि यात्रा की, हालाँकि इनका उद्देश्य भी लाभ ही कमाना था, लेकिन इन खोजों ने जो है क्या किया कि जो मनुष्य की संसार, मनुष्य की जो संसार के प्रति धारणा थी उसको बदल दिया। और जब खोज हुई तो व्यापार बढ़ा, व्यापार क्रांति आई, उपनिवेश बसाने की धारणा वहीं से विकसित हुई और एक तरीके से इतिहास में एक नया मोड़ आया। और इस जो समुद्री यात्रा थी इसने क्या किया, भौगोलिक ज्ञान की नींव रखी।
अब आगे देखें व्यापार और उपनिवेशीकरण किस तरीके से हो रहा था। जब भौगोलिक खोज बढ़ा तो वेनिस का, वेनिस जो था यूरोप और एशिया के बीच जो व्यापार का नियंत्रण तो खत्म हो गया, क्योंकि भौगोलिक के जो दूसरा रास्ता भी जाने को हो गए, तो ज़रूरी नहीं है वेनिस या इटली ही का पूरा अधिकार रहे, या वेनिस का जो यूरोप और एशिया के बीच व्यापार था, और इसके साथ यूरोप के व्यापार में पुर्तगाल का अधिकार हो गया। लेकिन बाद में जान ही रहे हैं आप लोग, इतिहास में पढ़े हैं कि ब्रिटिश और डच फ्रांसीसी ने इनको उखाड़ फेंका पुर्तगालियों को। और ये एक बात ये थी कि जब भी ये लोग कहीं जाते थे, नाविक लोग भौगोलिक खोज करते, उनके पीछे पीछे इनके देश, इनके राष्ट्र का झंडा भी जाता था, मतलब इससे संबंधित लोग भी जाते थे। और उसी के साथ धर्म पे परिवर्तन कराने वाले या फिर अपने ईश्वर का प्रचार करने वाले मिशनरी भी इन्हीं के साथ पहुंचते थे, जैसे भारत में भी हुआ और अन्य देशों में हुआ। तो इस तरह देखा जाए तो ये जो तीन चीज़ें इनकी डिमांड थी, गोल्ड, ग्लोरी और गॉड, यही इनकी तीन ज़रूरतें थी और इसीलिए समाज साम्राज्य विस्तार ये लोग कर रहे थे। तो गोल्ड मतलब वहाँ की धन दौलत, ग्लोरी मतलब ये हुआ कि ये दिखाया जाए कि भाई हमारा वर्चस्व है, और गॉड मतलब बोलते थे कि हम लोग जा रहे हैं वहाँ पर, उद्देश्य क्या, ईश्वर का वचन सबको सुनाना और उसके पुत्र के ज्ञान को हर लोगों तक पहुँचाना। लेकिन ये चीज़ें बहुत ही नेपथ्य में जाती थी, जाती हैं, क्योंकि जो भी यात्राएं की जाती थी उनमें जो पैसा लगा होता था वो पूंजीपतियों का लगा होता और जिनका मेन उद्देश्य था धन कमाना बेसिकली। और जो गोल्ड के बारे में थोड़ा देखें, कोलंबस क्या कहता है, कोलंबस कहता है जिसके पास सोना है उसके पास दुनिया की सारी चीज़ें हैं। सोना मतलब वो सोना नहीं स्लीपिंग वाला, सो गए सारी चीज़ें मिल गई। जनरली तैयारी वालों को यही लगता है कि जिनके पास सोना है उनके पास दुनिया की सारी चीज़ें, नहीं, सोना मतलब यहाँ गोल्ड है और उनकी मदद से आत्माओं को नरक की आग से बचाया जा सके। किसकी मदद से? उस सोने की मदद। ऐसा कोलंबस कहता था। अब जो लाभ कमाना था, लाभ कमाने में मतलब जो व्यापारियों को लाभ कमाना था इस यात्राओं के थ्रू जो जानकारी मिलती और व्यापार करके, तो खोज बढ़ी, खोज बढ़ी, व्यापार, वस्तुओं की संख्या बढ़ी। महत्वपूर्ण बात यह है, पहले मान लीजिए सिर्फ दो तीन वस्तुओं का व्यापार होता, मान लीजिए मसाले में काली मिर्च का होता था, लेकिन आने वाले समय में धीरे धीरे वस्तुओं की संख्या बढ़ने लगी। अब ब्रिटिश को अगर वो आते हैं इंडिया या कोई कहीं जाते हैं और उनको अंग्रेजों या यूरोपियन कंट्री को लगता है कि भाई अगर मुझे वहाँ से काली मिर्च लेना है तो हमें कुछ पैसा या धन या गोल्ड देना पड़ेगा। तो वस्तुओं की संख्या बढ़ी तो उनको खरीदने के लिए उनको धन की आवश्यकता बढ़ी, उनको लगा क्यों ना मैं, हम लोग इसी कंट्री पे जिस पे, जिसके थ्रू हम व्यापार करें, जहाँ अपने गोल्ड को दे रहे हैं, अगर इसी को अपना उपनिवेश बना लें तो इससे हमें छुटकारा मिल जाएगा धन देने से, क्योंकि हम राजनीतिक अधिकार ले लेंगे वहाँ से, और फिर यहाँ से इन इन जो कंट्रीज़ पे हम लोग कब्जा करें उपनिवेश, उसका शोषण अच्छे से कर सकेंगे। और तो इस तरीके उपनिवेश बनाने की भी एक परंपरा शुरू हो गई, एक तरीका, एक कवायद शुरू हो गई, एक तरीका शुरू हो गया। अब हम बात करें अगर अफ्रीका की बात करें, अफ्रीका अफ्रीका के तटवर्ती जो प्रदेश हैं वहाँ पर ही पहले ये लोग एंट्री करे थे, अंदर नहीं घुस पाए थे अफ्रीका में, क्योंकि अंदर जाने के लिए कई सारी समस्याएं थी। तो शुरुआत, लेकिन बाद में तो करेंगे, पूरे अफ्रीका पे कब्जा करेंगे, ऐसा नहीं है। अमेरिका अब जब ये लोग हर जगह घूम रहे थे, अमेरिका भी पहुँचे थे और वहाँ पर जो स्थानीय लोगों के ऊपर उन लोग अत्याचार किए और उनको भगाए, मारे पीटे, और यूरोप के लोगों ने जो वहाँ पर इंका और एजटेक जो सभ्यताएँ थी वहाँ से वहाँ पर कब्जा किया, वहाँ सोना चांदी लूटा। और जो पेरू है, बोलिविया है, मैक्सिको है, इन सब कंट्रियों से मतलब दक्षिण अमेरिका से भी बहुत सारे बहुमूल्य धातु निकाले। आज मैक्सिको से ट्रंप पैसा मांग रहे हैं, जो मांग रहे हैं, भाई कल की डेट में आप ही तो इनके पैसे को लेकर अपनी उस कंट्री को महान बनाए। और जो वहाँ के लोकल लोग थे अमेरिका वगैरह के, इनको मार मार के वो लोग मतलब किनारे पश्चिम की तरफ पश्चिम की तरफ भेज देते थे। इस तरीके से उनके ऊपर अत्याचार करते थे जो यूरोपीज आते थे वहाँ पे। आगे चलें तो देखा जाए इस तरीके से आ, पहले तो स्पेन, पुर्तगाल जो है यहाँ पर विशेष रूप से पहुँचे, लेकिन बाद में इन सब जगहों पे उपनिवेश बनाने ब्रिटिश, फ्रांसीसी, डच भी पीछे ना रहे, वो भी पहुँच गए। और अब पहले यूरोप को बहुत सारी चीज़ जानकारी नहीं थी, लेकिन जब यात्रा हुई तो आलू, तंबाकू इत्यादि का ज्ञान इनको हुआ। अब इनको जगह भी दिखने लगी जो इनकी ज़रूरतें थी, चीनी, काफ़ी, चावल, काटन, इन सब के उत्पादन के लिए यूएस के संसाधनों का शोषण किया गया। और यूएस में ऐसी परिस्थितियाँ अवेलेबल थी और बड़ी ज़मीन थी, बड़ी लैंड थी, लोग थे मेहनती और लोग ऐसे मंगाए भी जा सकते अन्य जगहों से। तो इस तरीके से उत्तरी अमेरिका, वेस्ट इंडीज और ब्राज़ील वगैरह में बागान प्रथा लागू की गई। और हुआ क्या, बागान में काम कौन करेगा? स्थानीय लोग तो करेंगे जो दास होंगे वगैरह। अफ्री और अफ्रीकी दासों को भी लाया जाएगा। कैसे लाया जाएगा हम देखेंगे। तो इस तरीके से जब काम करने के लिए दासों की ज़रूरत पड़ेगी, अगर आज हम अमेरिका इतना विकसित देखते हैं या विकास देखते हैं और उसकी जो फाउंडर हैं कहीं ना कहीं वो अफ्रीकी दास हैं या गुलाम हैं जिन्होंने मेहनत कर करके इतना आगे इनको बढ़ाया बेसिकली। और आज हम लोग इनकी अब जब भी कोई तर्क होता है, कुछ देना होता है, तो हम लोग बोलते नहीं अफ्री अमेरिका तो इतना अच्छा है या ब्रिटेन इतना अच्छा है, सबकी अच्छाइयों को देखते हैं, लेकिन ये किस आ, कितनी लाशों के ऊपर अपनी साम्राज्य या बिल्डिंग खड़ी की हैं, इसको हम कभी ध्यान नहीं देते। और इसी चीज़ को आ, ये अपना इसी चीज़ को जो है ब्रिटिश में जो है ब्रिटेन वाले को स्वीकार कराने के लिए कई सारे लेक्चर होते हैं कि भाई आप जो है इंडिया के उपनिवेश को बना करके उसकी दौलत को ले करके ही आज आगे बढ़े हैं। तो जो मौलिक रूप से गलत है वो गलत है, वो चाहे किसी भी स्टेज में हो। और आज बहुत सारी लड़ाइयों के पीछे बहुत सारा कारण आप लोग जानते हैं, खुद समझदार हैं, तो आप विचार करिए इन सब चीज़ों पे। तो हुआ क्या कि आ, हाँ एक सेकेंड, हाँ, तो हुआ क्या कि दासों का व्यापार शुरू हुआ। पहले दास कहाँ से लाया जाएगा? अफ्रीका से लाए, मतलब अटलांटिक ओशन को क्रॉस करते दासों कहाँ ले जाया जाता था? अमेरिका ले जाया, दक्षिण अमेरिका या अमेरिका या वेस्ट इंडीज वगैरह लेके जाया जाता था। और इसमें क्या होता था, पहले तो सौदागर, नाविक और जलदायु मतलब समुद्र लुटेरे वगैरह ये लोग व्यापार करते थे, लेकिन सोलहवीं सदी के अंत तक यह नियमित रूप से दासों का व्यापार कंपनियों के पास चला गया। और इन कंपनियों की हद होती है जब यूरोपीय सरकार स्वीकृति दे देती है ठीक है आप दासों का व्यापार करिए, उनके साथ जैसा भी चाहे वैसा बर्ताव करिए, वो दास ही है ना, क्या कर सकते हैं हम उनके लिए। और हम लोग यूरोप और अमेरिका के महानता का गुण गाते रहते, गाइए भी आप। दूसरी चीज़ दूसरी चीज़ यहाँ पे समझने की ज़रूरत है कि जब दासों को अफ्रीका से लेके जाया जाता था अमेरिका, तो बीच में ऐसी ऐसी समस्याएँ कई सारी होती थी, कुछ दास मरते थे, तो लोग कहते हैं कि जो दास मरते थे वो उनको फेंक दिया जाता था समुद्र में, और समुद्र में शार्क मछली होती थी, तो जिस तरफ से दास जाते थे पूरा पानी ही लाल होता जाता था, मतलब पानी में खून खून हो जाता था, और उसके ऊपर शार्क मछलियाँ चलती थी। शार्क मछली जब अटैक कर एक दास को उठा के फेंक दिया जाता था। इस तरीके से जो जो मरते थे इनकी तबीयत खराब, उनको रास्ते में मार दिया। तो कुछ ज़्यादा मजबूत या कठोर दासों को लेके जा करके बंदी बना करके उनको जो है आ, उनसे काम करवाया जाता था। और इस तरीके अटलांटिक सागर के रास्ते कई लोगों को ले, बहुत सारे दासों को लेके जाता है। और ये कार्यक्रम सिर्फ एक दो साल नहीं था, तीन सौ साल वर्षों तक जारी रहा। और अमेरिका में यूरोपीय उपनिवेशवादियों की संपन्नता में स्थानीय कृषि दासों, सर्फों या अफ्रीकी दासों का महत्वपूर्ण योगदान है, जैसा कि हम अभी आपको बता चुके हैं। अब क्या हुआ, भौगोलिक खोजों के फलस्वरूप सारा संसार परिचय के परिधि में तो आ गया और भौतिक संपर्क कायम हुआ, लेकिन इसके साथ साथ कुछ भागों में रहने वाले लोगों के साथ बर्बर शोषण हुआ। इसका एग्जाम्पल आप देखें, अभी जो अंडमान निकोबार की ट्राइब्स है, वहाँ पर एक जो अमेरिकी नागरिक था उसको जनजातियों ने मार डाला। एक्चुअल में एक तरीके से कुछ दिन पहले न्यूज़ में भी आया था कि शोषण होता है, मतलब जो लोग टूरिस्ट जाते हैं उन जनजातियों को शोषण करते हैं, तो तकनीकी उनको ही मजबूत कर सकती है जो उसको प्रयोग करने लायक हैं, जो नहीं करने लायक है उनका शोषण ही होगा। अगर हम बात करते हैं जीएसटी की, तो जो लोग जीएसटी के टेक्निकल बैकग्राउंड से नहीं है उनका उसमें शोषण हो रहा है, क्योंकि उनसे पैसा मांगा जाए। जब भी आप ऑनलाइन व्यवस्था करते हैं बिना आवाम को, बिना लोगों को मजबूत किए हुए, तो कहीं ना कहीं वो चीज़ उनके शोषण का माध्यम बनती है। इसी तरीके जो भौगोलिक खोज हो रही थी, तो भौगोलिक खोज के पीछे ये भी, ये भी था कि भाई दूसरे के रिसोर्सों को शोषण किया जाए, दूसरे के, दूसरों का शोषण किया जाए और उपनिवेश बसाया जाए, तो हमेशा तकनीकी का फायदा उनको होता है जो उस लेवल तक पहुंच सकते हैं। मार्क जुकरबर्ग आए थे, बोले थे फेसबुक फेसबुक या इंटरनेट को सस्ता कीजिए ताकि लोग ज्ञानी बने। और हम लोग कितने ज्ञानी हैं, सब लोग यूट्यूब पे पिक्चर मूवीज़ यही देखते हैं, थोड़ी ज्ञान की बातें थोड़ी देख पाते हैं। तो अब उन्हीं को फ़ायदा होता है। अब जैसे उसका फ़ायदा हमें आपको इसलिए हो रहा है क्योंकि हम लोग इसमें जुड़े हुए हैं, हम लोग पढ़ाई कर रहे हैं, बाकी अन्य लोग तो अलग अलग डायरेक्शन में जा रहे हैं। तो ये बताने का मेरा मकसद यही है कि जो भौगोलिक खोजें हुई उस संसार का परिचय के परिधि में तो आया, लेकिन इससे जो कुछ अन्य भागों में रहने वाले लोग थे उनके साथ बर्बर शोषण हुआ। आप विचारशील बनिए, ना कि आप रटंत तोता बनिए। आप विचार आप विचार करें तभी आप मेंस का अच्छा आंसर लिख पाएंगे, तभी जिसको बोलते हैं ना विश्लेषण करिए, आप विश्लेषण की क्षमता तभी आएगी जब आप इंटरलिंक करेंगे। और मेरे लेक्चर का मेन मकसद वही इंटरलिंक आपको सिखाना। बीच बीच में बोलने का पीछे ये होता है कि आप चीज़ों को और अच्छे से समझें। एग्जैक्टली आगे चलते हैं फिर हम लोग। तो राष्ट्र राज्यों को उदय, अब हमने देखा किस तरीके से ये लोग जा रहे थे, वहाँ पर उपनिवेश बना रहे। अब उपनिवेश बनाते समय कई सारी आ, इनको लगेगा ये हमारा उपनिवेश है, आपका उपनिवेश, तो एक तरीके से राष्ट्र राज्य की भावना पनपेगी और कैसे पनपेगी इसके इतिहास के बारे में जानेंगे। देखिए तेरहवीं शताब्दी तक यूरोप में हजारों सामंती लॉर्डों का शासन था, लेकिन उस समय राजा थे मगर वो शक्तिशाली नहीं थे। लेकिन एक राज्य की जनता दूसरे राज्य की जनता और दूसरे राज्य की जनता पृथक पहचान के लिए समान राष्ट्रीय भावना जैसी कोई चीज़ नहीं थी। लेकिन बारहवीं शताब्दी पवित्र रोम साम्राज्य अस्तित्व में आया, जिससे जर्मनी और इटली, जिसमें जर्मनी इटली शामिल थे और वहाँ पर सम्राट की सत्ता सीमित थी। लेकिन पुनर्जागरण जो धर्म सुधार हुआ था उसमें बात आई थी स्वतंत्रता, प्रभुसत्ता, राष्ट्र राज्यों का उदय भी उसी के दौरान हुआ। और क्योंकि ये हुआ कि भाई जो कुछ लोग थे जो निश्चित क्षेत्र में निवास करते उनकी चेतना जगी कि वो एक समुदाय हैं और दूसरे से भिन्न है। आरंभिक राष्ट्र राजवादों की अगर हम संकल्पना करें तो फ्रांस और इंग्लैंड की बात करेंगे, जहाँ पर एक मजबूत राष्ट्र राजतंत्र काम कायम हुआ और व्यापार बढ़ने से उपनिवेश का विस्तार बढ़ा, भौगोलिक खोजें हुई और इसी दौरान लोगों ने क्या किया कि अपनी भाषाओं में लिखना शुरू किया जो उनकी लोकल डायलेक्ट्स थी। अब उसी से भी राष्ट्रीय चेतना कहीं ना कहीं विस्तार हुआ। नगर विस्तार हो रहा था, व्यापारी वर्ग उदय उदय हो रहा था, वो राजा को सपोर्ट करना शुरू कर दिए व्यापारी वर्ग। क्यों? क्योंकि उनके अपने हित थे, क्योंकि लॉर्ड से लॉर्ड बहुत सारे क्षेत्र में बिखरे थे, बहुत सारे टैक्सेस लगाते थे, वो व्यापारियों को सुरक्षा नहीं प्राप्त थी, तो इसलिए सामंतों को चाहते थे व्यापारी वर्ग खत्म हो, राजा आए और राजा हमें सुरक्षा प्रदान करे, नहर बनाए, सड़क बनवाए ताकि हम आवागमन कर सकें और हमारी सुरक्षा देके हमारे व्यापार को प्रोत्साहित करे। तो वो जो व्यापारी वर्ग थे वो राजा को अपना मित्र समझते थे। यही बाद में दुश्मनी भी होगी, लेकिन अभी राजा को अपना मित्र समझते थे। और बाद में चूंकि राजा के पास अब पैसा आने लगा, व्यापारी वर्ग राजा को सपोर्ट किया, नगर का उदय होने, सामंतवाद खत्म हो रहा था। तो यूरोप में इस तरीके से बारूद आ गया, तो बारूद सामंत तो पहले लाठी डंडे से ही लड़ते थे, तीर धनुष से, लेकिन जब राजा के पास पैसा आएगा, व्यापारी उसकी मदद करे, बारूद खरीदेगा, तो उससे उसके सामने जो सामंती किले हैं वो रुकेंगे नहीं, वो ढह जाएंगे। आगे देखेंगे।
इस तरह राजाओं का नियंत्रण मजबूत हुआ और यहीं से राजाओं को राज्यों को उदय हुआ। यहीं से आपको देखेगा धीरे धीरे कैसे निरंकुश निरंकुशतावाद उत्पन्न हो रहा है। और हम ये ध्यान दिलाएँगे आपको फिर से कि जो निरंकुशतावाद है ये यही जाकर के आगे कहीं ना कहीं इंग्लैंड की क्रांति, फ्रांस की क्रांति, इन सब के पीछे यही कुंजी काम करेगी। ध्यान से देखें आगे, आप कहानी जैसे समझे चीज़ों को। राजाओं का राजाओं ने सारा शासन अपने हाथों में ले लिया और ये विचार आया कि ईसाई अपने शासकों के आदर्शों का पालन करना चाहिए और धरती पे शासक जो है ईश्वर का प्रतिनिधि है। मैकेवली ने, जैसे राजनीतिक विचारक ने शासक के अधिकारों को सीमाबद्ध करने का विरोध किया। उसने मैकियावेली था मैकियावेली था, वो ने बोला कि भाई शासन, शासक के अधिकार कोई सीमा नहीं है और वो किसी भी नैतिक या धार्मिक बाध्यता में बधा नहीं है। इस तरह एक राष्ट्र राज का निरंकुश रूप से उत्पन्न हुआ। तो जब निरंकुशता से उत्पन्न हुआ तो देखेंगे आरंभिक राष्ट्र राज ऐसे आखिर थे कैसा। देखिए सबसे पहले जो, जैसा कि हमें पता है, इंग्लैंड और फ्रांस में एक मतलब राष्ट्र राज उत्पन्न हुआ और इनके बीच एक बहुत बड़ा संघर्ष भी हुआ था इंग्लैंड और फ्रांस के बीच में। ये सौ वर्ष का युद्ध माना जाता है तेरह सौ सैंतीस से चौदह सौ तिरपन तक का। इसमें और इसमें फ्रांस कहीं ना कहीं बीच में हार रहा था, लेकिन बंद में वो युद्ध जीता भी कई सारा क्षेत्र अपना। इंग्लैंड और फ्रांस में जब लड़ाई हुई, फ्रांस की एक संत रोमन कैथोलिक चर्च की, जिसका नाम तो मात्र शायद तेरह साल की थी, जोन ऑफ आर्क थी। और फ्रांस एकदम हार रहा था, उस पर कब्जा, और Joan Arc of Arc, Joan of Arc, जिस तरीके से हमारे यहाँ संन्यासी और दूसरे संत लोग आकर के काम किए थे ब्रिटिश को भगाने में, वैसे वहाँ पर जोन ऑफ आर्क आकर के जनता के अंदर देशभक्ति की भावना लाई और फ्रांस के उत्तरी भाग को भी इंग्लैंड से मुक्त करा लिया। और इस तरीके से राजा वास्तव में राष्ट्रीय शासक बन चुका जब युद्ध समाप्त हुआ। और इस तरीके से फ्रांस अब क्या हुआ, एक राज्य बनने की तरफ अग्रसर हुआ। इंग्लैंड की बात करेंगे, देखिए ग्यारहवीं शताब्दी में विजेता के नाम से एक शासक प्रसिद्ध था, उसका नाम था विलियम। इंग्लैंड की शक्तिशाली राज की उसने स्थापना की, लेकिन विलियम धीरे धीरे कमजोर हो गए। दो सौ वर्षों में आगे जो लार्डों की शक्ति आगे बढ़नी शुरू हो गई, लेकिन चौदहवीं सदी तक आते आते लार्ड भी कमजोर होने लगे। क्यों होने लगे, ध्यान दें। नगर का विकास हो रहा था, वाणिज्य व्यापार बढ़ रहा था, जनसाधारण और मध्य वर्ग और व्यापारी वर्ग सामंती अराजकता से त्रस्त हो रहे थे। इस कारण से राजाओं को सपोर्ट कर रहे थे, राजा को धन दे रहे, राजा के पास धन बढ़ने लगा, उसने अपनी सैनिक रखा। और एक राजा था उसी के, जैसे कि फिगर में आपको दिख रहा होगा चित्र में, एक राजा था बीच में, उसी के ऊपर आधिपत्य जमाने के लिए दो सामंत वर्ग जो वहां के प्रभावशाली वर्ग थे आपस में लड़ मरे। इससे क्या हुआ कि जो है राजा दोनों सामंत कमजोर हो गए। इसी युद्ध को जो हुआ दोनों सामंत, इसी बोलते हैं गुलाबों का युद्ध। और इसमें दोनों युद्ध और सामंत कमजोर हो गए।
आगे चल के इंग्लैंड में एक जो ट्यूडर वंश था, उसका राजा हेनरी सप्तम था, हेनरी सात, वो मध्यवर्ग सहायता शक्तिशाली राजतंत्र की स्थापना। ध्यान रखना दो चीज आएगा, ट्यूडर, ट्यूडर इंग्लैंड के रा, राजवंश है बेसिकली, जैसे हमारे यहाँ होता चौहान राजवंश है, या फिर हमारे यहाँ कोई और राजवंश हो जाता है, तो मतलब कोई भी जैसे राजवंश, राजस्थान बहुत सारे राजवंश हैं, तो मुगल राजवंश, तो हालाँकि मुगल तो शासक बाहर के हैं बाय the way, लेकिन अगर चौहान राजवंश है, दूसरा तमाम राजवंश है, उसी तरीके से वहाँ पर एक ट्यूडर राजवंश आया और उसका हेनरी राजा सप्तम, वो मध्यवर्ग की सहायता शक्तिशाली राजवंश, मध्यवर्ग की सहायता से एक शक्तिशाली राजवंश राजतंत्र की स्थापना कर लिया। और इसी तरीके से सोलहवीं शताब्दी आते आते ना ट्यूडर राजाओं के शासनकाल इंग्लैंड में राजतंत्र बहुत शक्तिशाली। अब प्रश्न ये उठता है कि ट्यूडर जो राजवंश है आ, इसकी जरूरत क्यों है पढ़ने जाने की? भाई इंग्लैंड की क्रांति भी पढ़ना है आप लोगों को या हमें, तो उसको भी समझेंगे, तो इसलिए थोड़ा जानकारी ज़रूरी है। और जर्मनी में इसी तरीके से एक होता था ड्यूक, ड्यूक बहुत शक्तिशाली होते थे, यहाँ पर ट्यूडर है। तो आगे देखते हैं, स्पेन, पुर्तगाल, हॉलैंड में भी राष्ट्र राज का विकास होने लगा। और पंद्रहवीं शताब्दी तक जान रहे हो कि भाई सामंतवाद धीरे धीरे खत्म हो रहा। इटली में क्या हुआ, इटली तो पूर्वी देशों के साथ व्यापार उसका हुआ था, एक शक्तिशाली मध्य वर्ग उभरा था, लेकिन इटली में था क्या, पोप का हस्तक्षेप था, इसलिए वो कोई शक्तिशाली राज्य नहीं बन सका। और जर्मनी, जर्मनी में ड्यूक बहुत शक्तिशाली थे, वह किसी भी सूरत अपनी शक्ति कम नहीं करते। तो यहीं से आगे आप देखेंगे इटली का एकीकरण, जर्मनी का एकीकरण, मैजनी, गैरीबाल्डी, बिस्मार्क, ये सब देखेंगे आप आगे आने वाले टाइम में। तो यही है, यहीं पर कुंजी रखी हुई है। और तो आगे हम लोग चलते हैं। अब देखेंगे कि राष्ट्र राज्यों का जो उदय हो रहा है तो कैसे दूसरे राष्ट्र राज्यों के बीच उनके ऊपर संघर्ष या ईर्ष्या उत्पन्न हुई, वो हम देखेंगे। आपको पता है कहीं ना कहीं व्यापारिक कारण होगा। राष्ट्र राज्यों के अन्य राष्ट्र राज्यों से ईर्ष्या हुई, किस तरीके से संघर्ष। देखिए जब भी राष्ट्र राज उदय हुआ तो उनका अपना ही, उनके शासकों को अपना ही सर्वोपरि समझा। मैकियावेली ने ग्रंथों में लिखा कि किस प्रकार शासन किया जाना चाहिए, और इस तरीके से इस बढ़ावा देने से राष्ट्रीयता की भावना उठी, ईर्ष्या बड़ा विरोध होना शुरू हुआ। और शुरुआत में जो विरोध था वो व्यापारिक था, लेकिन बाद में उपनिवेशवाद पर कब्जा, व्यापारी था। कैसे व्यापारिक था? उपनिवेशवाद पे उनको कब्जा करना है, सभी को ट्रिपल जी की जरूरत है। ट्रिपल जी क्या है? गोल्ड, ग्लोरी और गॉड। गॉड पीछे जा चुका है अब ना, तो गोल्ड चाहिए फिर ग्लोरी चाहिए। और इसी संघर्ष में आगे first world war, second world war, आप जान रहे हो उपनिवेश विस्तार के कारण संघर्ष भी हुआ। अभी देखें कि क्या राष्ट्र राज्यों में क्या सफलताएं थी। देखिए ये कई सारी बुराइयां थी, राष्ट्र राज्यों के कारण संघर्ष बढ़ा, ये हुआ, लेकिन कुछ इसकी बहुत सारी सफलताएं भी थी, जैसे सामंती आधिपत्य खत्म हुआ, अराजकता समाप्त हुई, हालांकि निरंकुशतावाद भी उत्पन्न हो रहा है, उसको हम बाद में देखें। कृषि दासता समाप्त हो रही है और आर्थिक विकास हो रहा था, उत्पादन के तरीके में सुधार आ, विनिमय के तरीके में सुधार आ रहा था, सीमाएं अधिक तर्कसंगत हो गई, क्योंकि पहले जो सीमाएं प्राचीन काल में बनाई जाती थी उनमें कोई बुद्धिवादी महत्व नहीं था। और व्यक्ति समूह को अपने गुण का विकास करने का मौका मिल रहा था। मनुष्य अपने विचारों को व्यक्त करने के नए तरीके खोज रहा था या नए तरीके उसको मिल रहे थे। तो अब ये राष्ट्र राज्य की कुछ ऐसी सफलताएँ थी जिसका उपयोग पूरा संसार के लिए उपयोगी था। अब हम अगला देखेंगे इसमें कि निरंकुशता। अब चूंकि हमने आपको बताया ना कि जो चीज़ें आपने इन मध्य वर्ग ने या व्यापारी वर्गों ने राष्ट्र राज्यों को निरंकुश बनाया था, उन्हीं के विरुद्ध अब इस संघर्ष में भी उतरेंगे। राष्ट्र राज्यों ने जिस राजनीतिक विकास हुआ, व्यवस्था हुई, निरंकुश बात है। अब प्रश्न उठता है निरंकुशता है क्या? अधिकारों को किसी तरह को, राजा के अधिकारों में, किसी के अधिकारों में किसी तरीके से अंकुश ना होगा, यही निरंकुशता है। इसी को तानाशाह लोग कहते हैं। तो राजाओं को दैवी और रा, राजाओं के दैविक अधिकार की वकालत एक्चुअली मैकियावेली भी करता है। और, और मैकियावेली के बारे में हम जान ही रहे उसके ग्रंथों में कैसे प्रचार किया है। और उसके बाद शासन के अधिकार में करें, राजाओं को शासन का अधिकार तो ईश्वर से मिला, यहाँ पर ईश्वर को प्रतिनिधि बनाया जाएगा, ईश्वर का प्रतिनिधि है राजा, ऐसा कहा गया। और फ्रांस के जो राजा थे एक, तो उन्होंने घोषणा कर दी मैं ही राज्य हूँ, मतलब राज्य की सारी शक्ति का स्रोत स्वयं है। लेकिन जबकि जैसे अगर भारत में होता, भारत में संविधान लिखा हम भारत के लोग, मतलब जो राज्य को शक्ति मिलती है वो हम लोगों से मिलकर बनी है। जबकि फ्रांस में उस राजा ने क्या बोला है कि मैं ही राज्य हूँ, तो राज्य की सारी सत्ता को केंद्र और स्वयं है। हालांकि निरंकुशता, निरंकुशतावाद ने सामंतवाद को खत्म किया, अस्थिरता को खत्म किया, शक्तिशाली राज्य बने। यही कारण है व्यापारियों ने इनको खूब समर्थन दिया था राजाओं को, क्योंकि व्यापारी हितों की रक्षा होती, राजा उनको सुरक्षा, व्यापार, ये सब बहुत सारी चीज़ें देता था, सुविधा प्रोवाइड कराता था, आपको पहले हमने बता रखा है। लेकिन कालांतर, कालांतर में क्या हुआ, निरंकुश शासकों के खिलाफ विद्रोह हो गया। जनता अनुचित कानूनों के चलते जो है जनता विद्रोह कर रही थी। और जो पहले मध्य वर्ग या व्यापारी वर्ग जो राजाओं को समर्थन किया करता था, वही अब उसके विरोध में उतरे। क्यों? क्योंकि गोल्ड तो मिल गया व्यापारियों को, अब ग्लोरी चाहिए, मतलब अब क्या चाहिए उनको? उनको प्रशासन में अपना आ, मतलब राजनीति में अपना आधिपत्य चाहिए, राजनीति में एंटर करना चाह रहे हैं। और उनको अब समस्या हो रही राजा से, क्योंकि एक टाइम बाद किसी की डिमांड बढ़ जाती है। अब ये शासक, अब ये शासक की शक्तियों में कटौती चाहते थे और सत्ता में हिस्सा मांगने लगे। यह विद्रोह सबसे पहले इंग्लैंड में देखा गया और यहीं से इंग्लैंड की क्रांति जो है शुरू होती। अगले लेक्चर, जो लेक्चर नंबर हमारा होगा सात ना, उसमें हम लोग देखेंगे कैसे इंग्लैंड की क्रांति हुई, फिर आगे पूंजीवाद वगैरह देख करके हम लोग ये सोचेंगे किस तरीके से आगे हमारा कार्यक्रम बढ़ाया जाए। तो लेक्चर छः हम लोगों ने यहाँ ख़त्म किया, बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर है, आप लोग खूब इसको इत्मीनान से कई कई बार सुने, समझें, विचार करें और लिंकिंग करें। लिंकिंग करने से क्या फ़ायदा होगा कि आपको पीछे वाली चीज़ों कनेक्ट कर लेंगे और आगे क्या क्या होने वाला वो पहले आपको आभास हो जाएगा, मतलब रीज़न जान जाएंगे, इफेक्ट आपको पहले पता चल जाएगा। विजुलाइज करें, खूब मनन करें, खूब विचार करें, ये बहुत ज़रूरी होता है, तभी आप एक अच्छा आंसर लिख के आ पाएंगे और क्वेश्चन कैसे भी पूछा जाएगा आप उसको करके आएंगे। तो अगले पार्ट से ऑलमोस्ट हमारा सिलेबस शुरू हो जाएगा।
हालांकि हमारे फ्रांस की क्रांति दी है, लेकिन इंग्लैंड क्रांति भी पूछी जा सकती है, इसलिए हम उसको देखेंगे, बहुत थोड़ा थोड़ा देखेंगे, बहुत स्ट्रांग देखेंगे, बहुत मजबूती के साथ चीज़ों को समझने की कोशिश करेंगे। जय हिंद, मिलते हैं आपसे नए लेक्चर के साथ में।